हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियों और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और Channel किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद केवल समाज जागृत करना है। Intelligence by Zaid Patel. Zaid Patel द्वारा इंटेलिजेंस की परिभाषा।
और इसी वजह से आपकी ये बात वहां पे फॉल डाउन हो जाती है कि उनका क्या कंट्रीब्यूशन था, क्या उन्होंने उन्होंने जो चीज दी ना, हम लोग उसके लिए far greater indebted than any scientific discovery. Muslim scientist ने बहुत बड़ी बड़ी डिस्कवरीज की, लेकिन फाउंडेशन उनके रिलीजन से मिलती है। तो हम ये देखते हैं कि उनका ये जो कंट्री, अगर सोचो उनकी डेथ हो जाती थी तो आपकी बात होती थी, उनकी वो जिंदगी भी थी, उनकी लर्निंग भी थी, वो टीचर भी थी और उनकी नॉलेज भी थी, सारी चीजें होना, ये सब क्या है, ये कोई नॉर्मल बात नहीं है। और आप देखोगे कि आ, आ, ये ये सारी चीजें जो इसके अंदर जो कहा जा रहा है।
अच्छा, इन्होंने एक बात कही थी कि हज़रत आयशा जो है वो अ, बड़ी इंटेलिजेंट थी और वो अ, यानी उन्होंने ये अ, इतनी सारी हदीसें, मुझे बताइए हज़रत आयशा ने क्या ऐसा इंटेलिजेंट वाला काम किया है? एक फैमिली के यानी एक जो बच्ची होती है या एक घर का जो मेंबर होता है, उसे तो पता होता है कि हमारे घर पे क्या चल रहा है, हमारे घर का रूल्स क्या है, कितने बजे उठना है, क्या खाते हैं, क्या नहीं खाते, नमक कितना डालना है। ये कौन-सा इंटेलिजेंस है? क्या हज़रत आयशा ने कोई एल्गोरिदम निकाला, कोई फ़ॉर्मूला निकाला, कोई कोई अजीब बात निकाल दी?
टाइम खत्म हो गया। साहिल भाई टाइम खत्म साहिल भाई।
अच्छा, तो यार बड़ी हँसी मुझे आई थी जब ज़ैद भाई ने ये कहा कि उनके लिए साइंटिफिक डिस्कवरीज़ और यानी जो मैथमेटिकल फ़ॉर्मूला है जि जिसको इंटेलिजेंट हम कहेंगे, उसके बजाय इनके नज़दीक इंटेलिजेंस ये है कि कोई घर घर के अंदर के जो मामलात है वो बताए। <laughs> ये बड़ी अजीब बात थी। हमारे लिए ये घर के मामलात बताना, ये हमारे घर के बच्चे भी बता सकते हैं, ये कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ नहीं है।
करवा ली बेइज्जती।